तो गाइस अब आप phonepe app के जरिए इंटरनेशनल यूपीआई ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। सो इस वीडियो में हम लोग डिटेल में प्रोसेस यहाँ पे समझेंगे, कैसे एक्टिवेट करना है, क्या क्या यहाँ पे प्रोसेस होने वाले हैं। सो प्लीज वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let get straight to the video. So सबसे पहले आपके पास phonepe app होना होगा। तो अगर आपके पास phonepe app नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा आप ऐप डाउनलोड करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल वाले सेक्शन में क्लिक करना है, ठीक है। जैसा प्रोफाइल वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा upi international, यानी कि क्लियरली बोला जा रहा है कि make instant international payment through UPI, यानी कि अब आप यूपीआई के जरिए भी इंटरनेशनल यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके जो भी phonepe app में बैंक्स लिंक होंगे वो यहाँ पे शो किए जाते हैं। फिलहाल यहाँ पे देखा जा रहा है कि जितना ज्यादा करके गवर्नमेंट्स बैंक है उनमें आपको ये फैसिलिटी देखने को मिल रहा है। धीरे धीरे करके सारे बैंक्स में आपको ये फैसिलिटी देखने को मिल जाएगा। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मेरे पास बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ पे एक्टिवेट करने का ऑप्शन आ रहा है कि मैं बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ लिंक करके यहाँ पे इंटरनेशनल यूपीआई ट्रांजेक्शन कर सकता हूँ। तो जस्ट मैं यहाँ पे एक्टिवेट में क्लिक करूंगा। जैसे एक्टिवेट पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको चार डिजिट का यूपीआई पिन डालने को मिलेगा। तो यहाँ पे जस्ट मैं पिन डाल देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं कंफर्म में क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे एक्टिवेशन में प्रोसेस लिया जा रहा है और बोला जा रहा है कि UPI international is activate from sixteen April April to fifteen July, यानी कि समथिंग ये तीन महीने तक का होता है ड्यूरेशन। तीन महीने के लिए यहाँ पे एक्टिवेट किया जाएगा। हो सकता है उसके बाद फिर डीएक्टिवेट भी कर दिया जा सकता है। तो फिर से आप ऐप में आकर के इसे एक्टिवेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे लिखा आ रहा है कि आपका जो है यूपीआई ट्रांजेक्शन एक्टिवेट कर दिया गया है, जो कि यहाँ पे ग्लोबल एक साइन भी आ चुका है। That means क्या हुआ कि अब मैं phonepe app के जरिए इंटरनेशनल यूपीआई ट्रांजेक्शन यहाँ पे कर सकता हूँ। सो, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आएगा कि क्या ये upi international transaction बिल्कुल फ्री होने वाला है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं आपको यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि your consent to all charges applicable for UPI international transaction including any processing fee that is levied by your bank, यानी कि आपका बैंक का जो भी रेट होगा, चाहे वो मार्कअप चार्ज हो गया या फॉरेंसी एक्सचेंज चार्ज हो गया, जो भी बैंक का पर्टिकुलर एक चार्ज होता है वो आपसे यहाँ पे डेफिनेटली लिया जाएगा। क्लियरली मेंशन किया गया है। You also understand and agreed the fluctuations in the currency rate during the transaction may result into dynamic charges levied and the end of the transaction with reference to charges displayed at initiation of the transaction. यानी क्लियरली बोला जा रहा है कि आपका जो भी करेंसी रेट होगा वो फ्लक्चुएट करते रहता है, उस बेसिस पे आपसे यहाँ पे इस पे चार्जेस भी लिए जाएंगे। तो यहाँ पे ये फ्री नहीं होने वाला, जो भी चार्ज होगा इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन का जो बैंक आप बैंक आपसे लेती है वो आपको यहाँ पे चार्ज पे करना पड़ेगा। एक चीज मैं क्लैरिटी के साथ अभी बता दूं कि कुछ सिलेक्टेड यहाँ पे कंट्रीज में इस चीज को यहाँ पे एप्लीकेबल किया गया है, जिसका मैं यहाँ पे लिस्ट आपको दिखा दूंगा। तो इन सारे कंट्रीज में आप जो है इंटरनेशनल यूपीआई ट्रांजेक्शन को यूज कर सकते हैं। फ्यूचर में यहाँ पे और भी सारे कंट्रीज को इंक्लूड यहाँ पे किया जाएगा। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा प्लीज वीडियो को लाइक करेगा, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए JAI HIND, JAI BHARAT.